Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो आप सभी को सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। तो आप सभी को यहाँ पे हम बताने वाले एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक।
आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्लास 12th Physics का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक। अगर आप लोग अभी तक Physics में कुछ भी नहीं पढ़े हैं और आप सभी लोग अपने board exam में Physics में पंचानवे परसेंट लाना चाहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 40 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक। अगर आप लोग इन 40 टॉपिक को पढ़ लेंगे तो आपके Physics में board exam में आपका 70 में 70 पूरा नंबर आएगा। और हाँ, इस 40 टॉपिक से बाहर आपके board exam में कोई भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, क्योंकि ये जो क्वेश्चन और टॉपिक है, ये क्वेश्चन और टॉपिक हम आपके कई सालों के पेपर से इसको यहाँ पे इन कई सालों के पेपर में इन सभी क्वेश्चनों को देखे हैं, ठीक है। और ये कई बार रिपीटेड क्वेश्चन हम आपको और टॉपिक बताएंगे। अगर आप लोग इस 40 टॉपिक को तैयार कर लेंगे तो आपके board exam में आपके Physics 70 में 70 पूरा नंबर आएगा और 100% गारंटी है, अगर आप लोग तैयार करेंगे तभी। और इससे पहले मैंने इसी तरह के क्वेश्चन केमिस्ट्री के भी बना चुके, अगर आप लोग नहीं देखे तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे कौन से 40 वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा, तभी हमारे 40 टॉपिक आपको समझ में आएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है वह है कि वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा और इसके बाद इसका व्यंजक आपको तैयार कर लेना है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि रो बराबर क्या होता है कि क्यू इंटू टू एल, ठीक है। वेक्टर रो बराबर होता है Q into vector two L. तो इस तरीके से ये जो है वो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की यही व्यंजक आपको तैयार कर लेना है और इसी फार्मूले से आपको डेफिनेशन को भी बना लेना है। ओके, फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट टॉपिक जो है, नेक्स्ट है कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपके board exam में अगर डेफिनेशन लिखने के लिए आ गया, ठीक है, इसकी परिभाषा आ गया, तो आपको इसका यूनिट और आपको डायमेंशन भी लिखना होगा, तभी आपको अगर 2 नंबर का रहेगा तो पूरा 2 नंबर मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेंगे। तो आपको वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा अगर याद करनी है तो आप लोग एक शॉर्टकट तरीके से वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को याद रखिए। जैसे होता है ई बराबर क्या होते हैं, एफ बाई क्यू नॉट होते हैं, ठीक है। तो इससे आप लोग तो यहाँ पे देखिए आप लोग इस फार्मूले से वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को आसानी से याद कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे वैद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर रखे परीक्षण आवेश यानी क्यू नॉट के प्रति एकांक आवेश पर जो कार्यरत बल यानी फोर्स एफ है, ठीक है, वैद्युत बल को उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता मीन्स की ई कहते हैं। तो आप लोग इसे तैयार कर लिए। अब इसके बाद यहाँ पे आपको यूनिट का बात करें तो यहाँ पे जो एफ का मात्रक होता है यानी बल का, वो न्यूटन होता है और आवेश का क्या होता है, यहाँ पे आवेश का मात्रक कूलाम होता है। तो आप लोग यहाँ पे न्यूटन डिवाइड कूलाम ई का मात्रक भी कर सकते हैं। अगर आपको मात्रक याद है तो उसके डायमेंशन को आसानी से निकाल लेंगे। और इसमें क्या है कि आपको इस फार्मूले पर न्यूमेरिकल्स भी आ जाएंगे आपके board exam में, तो इसलिए आपको परिभाषा और फार्मूले के साथ साथ न्यूमेरिकल को भी जरूर तैयार कर लेना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है कि कूलाम का विद्युत बल संबंधित नियम यानी कि कूलाम का नियम आपको तैयार कर लेना है। ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आपके board exam में भी जरूर आएंगे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि एफ प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है, Q one Q two divide R square, तो इसी को कहते हैं कूलाम का नियम, ठीक है। कूलाम के नियम का जो डेफिनेशन होता है, जैसे किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच यानी Q1 और Q2, ठीक है, एक क्या है, दोनों बिंदु आवेश है, आवेशों के बीच जो कार्यरत विद्युत बल है यानी F, ठीक है, कार्यरत विद्युत बल और दोनों आवेशों के परिणामों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि ये, ये क्या है, प्रोपोर्शनल है, यानी बल के क्या है, अनुक्रमानुपाती है, और ये आर के व्युत्क्रमानुपाती यानी दूरी और वर्ग के यानी कि ये आर स्क्वायर है, इसे वर्ग कहते हैं। ऐसे आप लोग तैयार कर सकते हैं। आपको इसमें दो बेनिफिशियल होगा, आप लोग को यहाँ पे डेफिनेशन भी तैयार हो गया और न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए आपको फार्मूला भी तैयार हो गया। अगर आप लोग इस फार्मूले पर न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेंगे तो और भी ये आप सभी लोगों के लिए सॉलिड हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे। नेक्स्ट है चौथा, यह कि विद्युत द्विध्रुव की अच्छी दिशा में अत्यधिक दूरी पर स्थित बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ये जो है ये आप यूं ही समझे कि ये डेरिवेशन है और ये लॉन्ग क्वेश्चन भी होता है। तो आप लोग इस ये जो आपके board exam में आएगा वो छः नंबर का टोटल आएगा, ठीक है। कि board exam में अच्छी और निरक्षी दोनों आते हैं। तो जैसा कि जो इम्पोर्टेंट है वो अच्छी है, अगर आप लोग अच्छी को सॉल्व कर रहे हैं तो उसके साथ साथ आप लोग एक नज़र निरक्षी को भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग अच्छी का में आपको व्यंजक प्राप्त करना होगा, यानी वो व्यंजक जो होता है ई बराबर one by four pi epsilon naught, ठीक है, टू पी डिवाइड यहाँ पे आर क्यू, ठीक है, तो यही हो जाएगा अच्छी स्थिति। ये क्या हो जाएगा, अच्छी स्थिति हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है कि वैद्युत फ्लक्स। नेक्स्ट क्या है, वैद्युत फ्लक्स। तो आप सभी को वैद्युत फ्लक्स तैयार कर लेना है, जैसा कि फाई बराबर होता है ई इंटू डेल ए, यानी आपको इसको तैयार कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है गास की प्रमेय। तो आपको गास की प्रमेय को भी तैयार कर लेना है, जैसा कि जो गास का प्रमेय का फार्मूला होता है, यानी आपको जो तैयार करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे फाई ई बराबर वन डिवाइड इप्सिलॉन not और यहाँ पे सिग्मा क्यू, ये क्या है, गास का प्रमेय में आपको व्यंजक प्राप्त करने के लिए अगर आ गया तो आप सभी लोग इसी फार्मूले को लिखेंगे, ओके। तो देखिए जितने भी हमारे ये 40 टॉपिक है, ये आपके Physics के पूरे चैप्टर से, यानी पूरे Physics से आपको ये सिर्फ 40 टॉपिक को ही तैयार कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है कि एक समान आवेशित अचालक गोले के भीतर किसी बिंदु पर गास के प्रमेय की सहायता से वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र स्थापित कीजिए, ओके। तो ये आपका आ गया सेकेंड चैप्टर। इसमें आपको जैसे ये फार्मूला ई बराबर, ठीक है, rho epsilon naught R divide three, इसको आपको तैयार कर लेना है और ये याद रखना है कि ये भीतर बोला है, ठीक है। तो भीतर के लिए यही फार्मूला आपको इसमें इसी व्यंजक को प्राप्त करना है। तो आप लोग इसको बिल्कुल तैयार कर लीजिए अगर आप लोग अभी तक तैयार नहीं किए हैं तो। उसके बाद देखिए नेक्स्ट टॉपिक है कि एक समान आवेशित गोली कोश के बाहर केंद्र से आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपको यहाँ से क्या करना है, निकालना है, ठीक है। इस व्यंजक को आप लोग बिल्कुल तैयार कर लीजिए, जितने भी हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें आपको न्यूमेरिकल भी तैयार कर लेने हैं, जो भी Physics का चैप्टर है उसमें आपको न्यूमेरिकल ज़रूर आते हैं, तो आप लोग न्यूमेरिकल ज़रूर तैयार कर ले। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो है कि अनंत विस्तार की समतल आवेशित प्लेट के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। ये जो अनंत विस्तार की, ठीक है, समतल आवेशित, आपको यहाँ पे याद रखना है। जब भी आप लोग किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिखिए तो सबसे पहले आप क्वेश्चन को एक या दो बार अच्छे से पढ़ लीजिए। इससे क्या होता है कि आपको क्वेश्चन क्लियर हो जाता है कि इसमें क्या बोला है। तो यहाँ पे अनंत विस्तार बोला है, ठीक है। तो अनंत विस्तार के लिए जो होगा ई बराबर यहाँ पे सिग्मा डिवाइड इप्सिलॉन not, यानी इसी को आपको क्या करना होगा, निकालना होगा, ठीक है। सूत्र से आपको निकालना होगा और आपको ये तैयार रखना है। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि वैद्युत विभव की परिभाषा मात्रक व बीमा लिखिए। तो अगर आप लोगों को वैद्युत विभव का परिभाषा याद रहेगा तो आप लोग मात्रक बीमा सब निकाल लेंगे, ठीक है। तो V बराबर होता है W by Q not, यानी किसी परीक्षण आवेश को, ठीक है, अनंत से किसी परीक्षण आवेश को क्या करते हैं, वैद्युत क्षेत्र में लाने में किया गया कार्य W को ही।
अब इससे आप लोग इसका यूनिट भी निकाल सकते हैं, जूल डिवाइड कूलाम, ओके। फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है कि समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं। तो आप लोग ये इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं इन सभी के आंसर आपको हमारे ही चैनल पे मिलेंगे, ओके। आप लोग ज़रूर जाकर देख लीजिएगा। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट टॉपिक है, और हाँ, अगर आप लोग ये क्वेश्चन तैयार नहीं कर पाएंगे और आपके board exam भी काफ़ी करीब है, तो आप लोग हमारे चैनल पे ही अपलोड है Physics में पास होने की ट्रिक, तो वहाँ से आप लोग जाकर Physics में पास होने की ट्रिक देख सकते हैं। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि संधारित्र तथा धारिता का परिभाषा आपको लिखना है, तो ये भी टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट है कि किसी विद्युत द्विध्रुव के अच्छी स्थिति पे किसी बिंदु पर विद्युत विभव का सूत्र स्थापित कीजिए। तो ये देखिए ये जो टॉपिक है ये आपके फर्स्ट चैप्टर में भी है और थ्री चैप्टर में भी है, यानी कि विभव से रिलेटेड भी है और विद्युत क्षेत्र से भी रिलेटेड है, तो आपको दोनों तैयार कर लेने हैं, ठीक है। जैसे ये, ये आपका विद्युत विभव हो गया, ठीक है। तो विद्युत विभव का जो अच्छी है उसके लिए आपको फॉर्मूला V बराबर one by four pi epsilon naught, okay, Q divide हो जाएगा आर स्क्वायर, यही फार्मूला आपको यहाँ पे स्थापित करनी है, ठीक है। और इस फार्मूले को याद रखिए क्योंकि इस पे आपके न्यूमेरिकल भी board exam में आते हैं। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक का निगमन करना है, ठीक है। निगमन करना या व्यंजक प्राप्त करना, स्थापित करना सब एक ही बात होता है। इसका मतलब कि आपको इसका डेरिवेशन है ये, ठीक है, इसको आपको सूत्र स्थापित करना है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी नेक्स्ट टॉपिक है अनुगमन वेग, इसे अफवाह वेग और ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी कहते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा। इन सभी टॉपिक जितने भी हमने आपको 40 बताए, इन सभी के आंसर आपको हमारे ही चैनल पे मिलेंगे और बिल्कुल बारीकी से मिलेंगे, अच्छे तरीके से समझाए गए, आप लोग जाकर जरूर देख लीजिएगा। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट है धारा घनत्व का व्यंजक, यानी धारा घनत्व का परिभाषा आपको यूनिट, डायमेंशन और उसका व्यंजक भी तैयार कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट टॉपिक है किरचॉफ का दोनों नियम, यानी किरचॉफ के फर्स्ट और सेकंड दोनों लॉ को आपको तैयार कर लेने हैं। नेक्स्ट है बायो-सेवर्ट का नियम, एक वृत्ताकार धारावाही कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक भी आपको तैयार कर लेने हैं। नेक्स्ट टॉपिक है एम्पियर का परिपथी नियम आप किसे कहते हैं और इसका व्यंजक तैयार कर लेना है, ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर उसके बाद नेक्स्ट है कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण व उसके मात्रक, यानी आपको वहां पे हमने वैद्युत क्षेत्र में दिखाया था यहाँ पे, ठीक है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण और यहाँ पे ये चुंबकीय क्षेत्र आ गया, इसलिए यहाँ पे चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक और आपको डायमेंशन और परिभाषा पूरे को तैयार कर लें। नेक्स्ट है भंवर धारा, ठीक है, ईडी करंट, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट टॉपिक है स्व प्रेरण गुणांक व अन्योन्य प्रेरण गुणांक का परिभाषा और व्यंजक को तैयार कर लेना है आप लोगों को। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है ट्रांसफार्मर, इसके भी आंसर बहुत ही बारीकी से बताए गए हैं हमारे चैनल पे, आप लोग जरूर जाकर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है चोक कुंडली का कार्य और सिद्धांत आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है कि प्रकाश का परावर्तन का दोनों नियम और अपवर्तन की परिभाषा, इन सभी को तैयार कर लेना है। इससे पहले मैंने केमिस्ट्री का भी बता चुके हैं, अगर आप लोग नहीं देखे तो 50 टॉपिक केमिस्ट्री का देख सकते हैं और तैयार कर सकते हैं। तो ये आपके अब सेकेंड पार्ट आ गए Physics के। नेक्स्ट है संपर्क में रखे दो पतले लेंसों के संयोजन की फोकस दूरी आपको तैयार कर लेनी, यानी एक बटा के एफ बराबर क्या होता है, एक बटा के एफ वन प्लस एक बटा के एफ टू। ओके, इसको आपको तैयार कर लेने हैं ज़रूर। तो यही है संयोजन की फोकस दूरी। फिर उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट, उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि प्रिज्म किसे कहते हैं, प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक का सूत्र आपको तैयार कर लेना है। नेक्स्ट टॉपिक है सत्ताईस, वह है कि परावर्तक दूरदर्शी का किरण आरेख व प्रतिबिंब का बनना आपको तैयार कर लेना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी क्वेश्चन है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये हम आपको कई सालों के एक्सपीरियंस के साथ और आपके board exam में कई बार आ चुके हैं, इन सभी के साथ हम आपको ये टॉपिक को बता रहे हैं। नेक्स्ट है तरंगार्घ किसे कहते हैं, ओके, इसको भी तैयार कर लेना है। नेक्स्ट है हाइगेंस का तरंग सिद्धांत आपको तैयार कर लेना है। नेक्स्ट है कला संबंध स्रोत किसे कहते हैं, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। प्रकाश का व्यक्तिकरण व फ्रिंजों की चौड़ाई व फ्रिंजों को प्राप्त करने की शर्तें, यानी ये भी टॉपिक को आपको तैयार कर लेना है। जितने भी टॉपिक है सभी को आपको तैयार कर लेना है। आप लोग इसके वीडियो जरूर देख लीजिएगा चैनल पे। नेक्स्ट है विवर्तन किसे कहते हैं, ओके। नेक्स्ट है तैंतीस, वह है कि कार्यफलन देहली तरंग और दे ब्रोगली तरंग दैर्ध्य को भी तैयार कर लेने और इनके व्यंजक दे ब्रोगली के भी तैयार कर लेने। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है आइंस्टीन के प्रकाश विद्युत समीकरण को भी तैयार कर लेना है, ओके। नेक्स्ट है हाइड्रोजन परमाणु के लिए ऊर्जा स्तर आरेख, जैसे लाइमन श्रेणी, बामर श्रेणी, पाशन श्रेणी, ब्रैकेट श्रेणी और फुंड श्रेणी, जितने भी है इन सभी को तैयार कर लेना है। नेक्स्ट है समस्थानिक, समपौट्रानिक और समभारिक, इन सभी को तैयार कर लेना। सभी के वीडियो चैनल पे अपलोड है। नेक्स्ट देखेंगे, उसके बाद देखिए नेक्स्ट टॉपिक है उनतालीस, वह कि नाभिक की बंधन ऊर्जा, नाभिकीय विखंडन आपको तैयार कर लेना है। ये आपके लास्ट चैप्टर है सेकंड के, ठीक है, यानी हम आपको फर्स्ट और सेकंड पूरे के आपको इम्पोर्टेंट चालीस टॉपिक बताए हैं। तो यहाँ पे देखिए चालीसवां टॉपिक क्या है कि आप सभी को इन सभी प्रश्नों का उत्तर याद है कि नहीं, यानी आप सभी स्टूडेंट्स जो भी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, क्या उनको ये 40 टॉपिक में से सभी टॉपिक याद है या कुछ टॉपिक याद है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और, और जिसका अभी तक नहीं तैयार है वो हमारे चैनल पे अपलोड जो वीडियो है वहाँ से कर सकता है, ठीक है। तो आप लोग इन 40 टॉपिक को मात्र तैयार कर लीजिए, आपका 100% गारंटी है कि board exam में 70 में 70 Physics में पूरा नंबर आएगा।
तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thanks, all the very best, bye bye.